Hey guys, welcome back to my YouTube channel. आप लोग कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं लेकर आई हूँ एक बहुत ही अच्छा facial. आप लोगों ने थंबनेल में देखा होगा, क्लिक किया होगा थंबनेल को देखकर कि पपाया में एक आप एक चीज़ मिलाने से आप कैसे अपनी स्किन में एकदम से बेजान, अगर आपकी स्किन है तो आप कैसे जान ला सकते हैं स्किन में, शाइन, ग्लो और चमकदार स्किन बना सकते हैं। आपको पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप ओनली ज़्यादा मतलब पंद्रह दस मिनट भी नहीं लगा के बैठना है, ओनली आपको फाइव मिनट लगा के बैठना है, ठीक है। और ज़्यादा टाइम भी नहीं है। चलिए चलते हैं रेमेडी की तरफ, आपको प्रोसेस दिखाते हैं कैसे मैंने लगाया अपने फेस पे। आप लोग शाइन ग्लो आप लोग देख सकते हो, ठीक है। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं स्टार्ट। तो आप लोगों को पता होगा पपीता जितने खाने में टेस्टी, अच्छा, फ़ायदेमंद करता है, आपके पेट की सफाई वगैरह करता है, उतना आपके फेस को स्किन के लिए भी अच्छा रहता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको पपीता को काट के दो चार पीस ले लेना है, पाँच चार अच्छे से पीस लेके स्किन चलते हैं, इसका पलक निकालना है, जैसे कि इसका जूस निकालना है। तो मैंने एक स्पून लिया है कांटे वाली, ठीक है। आप कोई भी स्पून ले सकते हैं। इसको अच्छे से मैश करेंगे जिससे कि अच्छे से इसका जूस वगैरह निकल जाए। तो जूस निकालने के बाद चलते हैं, अब इसका जो जूस निकला हुआ है इसको निकालना है मुझे किसमें, तो चलिए मैं आप लोगों से शेयर कर देती हूँ। मैं निकालूंगी एक, आपको ना एक बाउल ले लेना है, बाउल या कुछ भी आप उसके साथ एक छन्नी वगैरह रख लेना है, जिससे कि इसका परख जो इसका जूस वगैरह निकला था वो अच्छे से आप उसमें कर सकें, ठीक है। तो पहले मैं सोचा कप में मैं निकालती हूँ, बट मैंने फिर कप में नहीं निकाला, क्योंकि फिर ना जैसे कि वीडियो शूट कर रही थी तो अच्छे से आपको शो नहीं होता। तो मैंने पहले तो मैंने कप में अच्छे से इसको जूस निकाल लिया, छान लिया अच्छे से, चम्मच से अच्छे से दबा के इसका जो भी वो, इसको ना बिल्कुल भी फेंकना नहीं है, जो पपाया इसका जो गूदा बचा हुआ है, ठीक है, बिल्कुल भी फेंकना नहीं है। इसको क्या करना है आपको, तो चलिए मैं बताती हूँ आगे फुल प्रोसेस। जैसे आप पार्लर पर जाते हैं facial कराने तो आपको दो स्टेप मिलते हैं करने को। तो पहला स्टेप मैं आपको अभी मैं आप लोगों से शेयर करूँगी कैसे क्या करना है, ठीक है। तो अभी तो मैं आपको बनाने की प्रक्रिया शेयर कर रही हूँ, बनाने का तरीका बता रही हूँ किस तरह से बनाया जाता है। तो आप लोग भी एक बार ट्राई कीजिएगा। अभी जैसे कि वेडिंग सीजन चल रहा था और आने वाले टाइम में अभी एक तो फेस्टिवल आएंगे और फेस्टिवल आने के बाद फिर वेडिंग सीजन स्टार्ट हो जाएगा, तो आप उसमें facial वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। तो फाइनली निकल आया, मैंने स्टेप वन स्टेप टू कर लिया है। एक प्लेट में मैंने ली है क्या, बेसन लिया है। आप चाहें तो मसूर दाल का आटा पाउडर कुछ भी ले सकते हैं, मसूर दाल का, ठीक है। तो इसमें मैंने साथ में लिया शुगर को ऐड किया है, जो कि पपाया का गूदा बचा हुआ था उसको मैंने ऐड किया है शुगर में। शुगर में ऐड करने के लिए मैं पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ दूँगी, तब तक मैं चलते हैं इसका मैं बना लेते हैं क्या। तो जो मैंने जूस लिया था इसको मैं निकालूंगी प्लेट में।
जो बेसन जो था तो उसमें मैं मेल्ट करने वाली हूँ। तो साथ में मैंने लिया है एक चम्मच दही। जी हाँ, मैंने लिया है साथ में एक चम्मच दही। दही आपकी स्किन को अगर सूट करता है तो आप ऐड कीजिए, इसकी जगह आप विटामिन ई का ऑयल वगैरह ले सकते हैं। और मैंने साथ में लिया हुआ है विटामिन ई का, यानी कि बादाम का ऑयल। नेचुरल है ये और बहुत ही ओरिजिनल है, मतलब कोई भी इसमें मिलावट नहीं है, ठीक है। तो आप इसकी जगह कुछ और भी ले सकते हैं, जैसे कि एलोवेरा जेल या गुलाब जल वगैरह, कुछ भी जो आपकी स्किन को सूट करे, ठीक है। तो आप दही की जगह आप मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। मलाई अगर आपके पास नहीं है तो आप दूध, कच्चा दूध वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। मैंने ये तो आपको बता दिया तरीका। इसको चलते हैं, बनाते हैं इसको नंबर वन की तरफ, ठीक है। Number one, number two step. तो मैंने इन दोनों रेमडी अपनी नंबर वन नंबर टू बना के रख ली है। रखने के बाद अब चलते हैं फेस पे कब अप्लाई करेंगे, इसको अच्छे से मेल्ट हो जाने देंगे। और मेरे जो नंबर वन वाला स्टेप वो बन के हो गया है रेडी, क्योंकि पाँच दस मिनट हो गई हैं रखा हुआ। चीनी जो इस इसमें ऐड किया हुआ था मैंने पपाया के गूदा में, तो अब बारी आती है उसको अप्लाई करने की। पार्लर पे भी जाते हैं तो आपको इंस्टेंट निखार नहीं मिलता है, ठीक है। तो पहले वहाँ भी जैसे कि एक दो मिनट जो कोई भी आप, तो जैसे कि स्क्रब में आपको लगता है टाइम, तो मैं करने वाली हूँ मसाज। कोई भी मसाज होती है एक दो मिनट के अंदर ही करके छोड़ दी जाती है, ठीक है, ज़्यादा टाइम तो मसाज में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो मैंने इसको अच्छे से मेल्ट अपने फिंगर से कर लिया है, तो मैं अब लगाऊंगी अपने फेस पे अप्लाई करूँगी। अप्लाई हल्का हल्का किया जाता है, ज़्यादा नहीं, जिससे कि फेस अपना साफ़ हो सके, ठीक है। फेस साफ़ होगा तो जो अभी मैं इसका जो मैंने बनाया हुआ था जूस और दही का जो रेमडी बनाई है facial की, तो वो आपके चेहरे पे अच्छा ग्लो ला सके, उसके लिए आपको मसाज करनी पड़ती है, जैसे आप पार्लर पे कराते हो, ठीक है।
तो साथ में आपको अप्लाई करने के बाद एक दो मिनट ही करना होता है, लगा के छोड़ना होता है, अपने आप ही सूख जाता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लेता है, ठीक है। विंटर में ज़्यादा अपनी स्किन केयर में करने का मन भी नहीं करता, क्योंकि विंटर सर्दी वगैरह लगती है ना, तो इसलिए मैं बहुत ही पाँच मिनट के अंदर आपका इंस्टेंट निखार ग्लो आ जाएगा, ठीक है। तो मसाज फाइनली हो जाती है। उसके साथ मैंने रखा हुआ था कॉटन, एक रूमाल रखा हुआ था जिससे कि मुझे पोंछना था। मेरा पहला स्टेप हो गया डन, ठीक है। अब बात आती है सेकंड स्टेप की। तो सेकंड स्टेप में अप्लाई करूँगी जो पपाया का जूस निकाला था उसको अप्लाई करूँगी और पाँच मिनट लगा के छोड़ दूँगी और अपना फेस कर लूँगी मैं वॉश।
तो हर रेमडी के पीछे मैं अपने जो उसके बेनिफिट होते हैं वो ही मैं शेयर करती हूँ। चलिए आज मैं बता देती हूँ, पपीता को आप अगर फेस पे facial करते हैं तो उसके रिजल्ट वगैरह क्या-क्या आते हैं, क्या-क्या आप स्किन, आपकी स्किन में क्या-क्या प्रॉब्लम है, उसमें आपको क्या-क्या ये हेल्पफुल सा रहता है पपीता का ये facial, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको ग्लोइंग स्किन के लिए बहुत ही अच्छा चमकदार बनाता है आपकी स्किन को पपीता, है ना। और नंबर सेकंड, अनचाहे जो आपके छोटे-छोटे बेबी हेयर होते हैं उसको भी रिमूव करने में हेल्प करता है, ठीक है। और नंबर थ्री, आपके अगर फेस पे दाग है बहुत ज़्यादा, मुहासे के, कील मुहासे के दाग धब्बे हैं या झाइयाँ हैं, उस उससे भी निजात दिलाता है, सनबर्न से बचाव करता है और एंटी फंगल एंटी बैक्टीरियल से प्रभाव से भी दूर रखता है। और इसके साथ ही आपको तो आपकी जो स्किन है उसको हाइड्रेट भी करता है। तो पपीता के गाइस बहुत ही अच्छे गुण पाए जाते हैं। आप पार्लर पे सुना ही होगा फ्रूट का facial, ठीक है। तो पपाया का भी आता है और भी कई चीज़ों का आता है। तो जैसे कि क्रीम वगैरह में भी फ्रूट वगैरह का यूज होता है। तो इसको मैंने बनाई है रेमडी। और अब सबसे पहले मैं अपने आप पे ही ट्राई करती हूँ, उसके बाद ही मैं आप लोगों के साथ शेयर भी करती हूँ, ठीक है। तो I hope ये मेरा वीडियो facial कैसा लगा। तो अभी तो वीडियो है और भी है, आगे आप एंजॉय कीजिए। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए क्योंकि अभी वीडियो ख़त्म नहीं हुआ है, लेकिन लाइक की आपकी बहुत ज़रूरत होती है। आप लोग लाइक नहीं करते हो, आप लोग देखते हो लेकिन लाइक भी किया करो, ठीक है। लाइक किया करो, शेयर किया करो, कमेंट किया करो, ठीक है। और कुछ मिस्टेक आपको लग रही हो तो आप लोग मिस्टेक में आप कमेंट के ज़रिए मुझे बता सकते हो। मैं आगे जो भी वीडियो बनाऊंगी आगे अगर हो सकता है मेरे से कुछ गलती हुई हो, कुछ, कुछ मेरे से मिस्टेक हुई हो, तो आप लोग ना मुझे कमेंट में बता दिया करिए, ठीक है। तो मैं आगे अपनी गलती को सुधारने की कोशिश किया करूँ, ठीक है। तो ये तो मैंने अच्छे से लगा लिया है। लगाने के बाद ज़्यादा देर आपको नहीं बैठना है, मैं, मैं भी नहीं बैठती हूँ ज़्यादा टाइम। बस जो भी आप फेस पे लगाएं, नेक पर भी ज़रूर अप्लाई करें हल्का सा। और अप्लाई करने के बाद और फिर मैंने सोचा थोड़ा बहुत मैं अपना काम कर लेती हूँ, तो मैंने थोड़ा बहुत काम किया था। इसको दो चार मिनट लगाने के लिए मैंने छोड़ दिया था। और फिर मैंने अपने फेस को किया है वॉश, और वॉश करने के बाद फिर मिलते हैं आपको रिजल्ट के साथ। तो अभी जो मेरा फेस आप लोग देख ही सकते हो, मैंने अपने फेस पे कुछ भी नहीं लगाया, ओनली मैंने कोल्ड क्रीम लगाई हुई है और सादा सिंपल मेकअप किया हुआ है डेली यूज वाला। तो आप facial ये वाला कर सकते हो, आपको पसंद आए तो ट्राई जरूर कीजिएगा, ज़्यादा टाइम लगा के बैठना नहीं होता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.